ये मीटिंग जो है आज की एक हैं मीटिंग है विजन करनाटका ने इस मीटिंग को और्गनेस किया है हम ये बताना चाहते हैं कि धर्नों में जाकर हम किस लिए धर्ना दे रहे हैं और C.A.E. क्या है और N.R.C. क्या है ये चीज़ बताने के लिए हम लोगों ने ये प्रोग्राम मार्गनेस किया है हम चाहते हैं कि अवाम को सारी बात मालूम हो जाए C.A.E. पर और इस देश में C.A.E. क्यों लाया जा रहा है और खुसान मुसालमानों को टार्गेट क्यों किया जा रहा है इस पर हम लोग जो है ये और्गनेस किये हैं इस मीटिंग पर कानफरंस किये हैं और वकाला को बुलाए हैं दानिशमन और सियासी लीडरों को बुलाए हैं हम चाहते हैं कि वो खुलकर आवाम को बताएं और हमारी आवाम तो काफी मासूम है धरने रैली वगरा में चले याद दे हैं उनको मौलूम भी नहीं होता कि हम क्या कर रहे है वैसे तोराली भी करन है धरने भी देना है लेकिन समझ करकर ना है हम यह कानफरंस ही नहीं आइंदा चलकर जो है धरने भी देंगे एतजाज भी करेंगे राली भी निकालेंगे इंशालला आने वाले खरीब हफते में आर्टी नगर में हमारे CIE के तरफ से आयाई C के तरफ से धरना भी दिया जा यहां मेंसेज देना चाहिए बता है ना कि CIE करना डगा के तरफ से मेसेज देना चाहते हैं कि CIE लागू बिलकुल नहीं करना चाहिए और इससे जो है मुसल्मान ही नहीं बलके हर तपके के लोगों को परेशानी आएगी यह संग परिवार ने यह मसले को लाकर जो है दूस करना चाहती है और मैं समझता हूं कि यह हिंदू ताल आने की कोशिश कर रही है वरना यहां पर जो है हिंदू मुस्लिम सिक इसाई सब मिल जूल कर रहे हैं यहां पर कोई परेशानी नहीं है हमारे बुजरूगों ने इस देश के लिए जो है खुर्मानी दी थी और फांसी पर लटके हुए थे उन्हीं की बदूलत आज जो है हिंदूस्तान बाखी है वरना तुकड़े तुकड़े हो जाएगा जैसे रश्या का है जो भी यह सीए हैं नपी आर हैं यह कॉंस्टिशन के खिलाफ है हम सब मिले हुए हैं हिंदू मुस्लिम सिक इसाई सब एक हैं हम च चाहरे हैं कि सीए बी सीए ये और एन पी आर एन सी आर जो भी है इसको गौव्मेंट जल से जल विड्रॉ करें और चाहिए कि हम मुसल्मा हर हर तबखे को लोग जो है मिल जूल कर रहे और हिंदूस्तान आगे बड़े और डेवलपेंट के रोड पे रहे और जो है एकनॉम जो मेहनत करके एक बहुत अच्छा मुमेंट के अजिटाइशन चलना प्रटेस्ट करना मजीदां के सामने करना वो एक सप्रेट एक व्यू है ये जो आज ये अमबेड कर भावन में ये समीधान हमारे हाई कोट के जो एक से अरुकेट जेनरल पुर्मेंट आफकरानगा के जो एक से अरुकेट जेनरल पुर्मसर ओईरी मुकुमार जो बता है जो आज ये जुडिशेल के ओपर भी हमारे भरोसा उड़िया है जो जुमू काश्मिर के विचार में उसके बाहरे में जो पांच मेहनों से गुरोपंदन में जो रोके हैं हमारे थोड़े लोगों को वो गुमान शुरू है वो जुडिशेल भी उनके जो गुलाम होंके काम कर रहा है और देश के बहुत को अफसोषी है बलके हमारे रोविम और मुकुमार बुले है वैसे मोमें आज डेमाक्रसी में प्रटेस्ट डेमाक्रसी के हिसाब से ना पॉलिटिकल लोग को बाहर रखके पुरे डलिश, बैकवार्ट्स, मेनाटिश, औरनेशन मिलके करना है काम आज विजन करनाटक की तरफ से एक CAA और यनर्सी और यनपी आर के उपर एक कानफरंस रखी गई है और ये तमाम मजाहिब के मानने वालों इस कानफरंस में बहुत जोश से शरीक है स्पीकर्स भी जो है उनके मौजूद है और सबका एक मुद्दा है वो मुद्दा ये है कि हिंदुस्तान के दस्तूर की बुनियाद इनसानियत पर रखी गई है और मौजूदा मरकजी हकूमत ने उस दस्तूर को डैमेज करके जो कानून बनाया CAA इस कानून की बुनियाद मजहब पर रखी गई है दस्तूर डैमेज हो गया है और दस्तूर जब डैमेज होगा तो मुलक ये अफरा तफरी का शिकार हो जाएगा मुलक के अंदर जो है वो अमन आश्ती प्यार महबत ये खतम होके रह जाएगी इस मुलक की तहजीब जो है वो गंगा जमना तहजीब हैं इस मुलक में सदियों से तमाम मजाहिब के मानने वाले एक दूसरे के भाई की तरह रहते हुए चले आएं हकومت चाहे किसी की भी बने बादशाय और राजा चाहे कोई भी रहे इस मुलका लेकिन यहां के बसने वाले हमेशा जो है गंगा जमनी तहजीब के हामिल रहे हैं और एक दूसरे की प्यार महब्बत के साथ रहे हैं यहां मधहब की बनियात पर यहां के लोगों को बाटने की कोशिश की गई तहजीब पर कल्चर पर हमला किया गया दस्तूर को डामेज करने की कोशिश की गई लहादा इस मुलक के मानने वालों का यह कहना है कि यह कभी हम बरदाश नहीं करेंगे इस कानून को वापस लेना पड़ेगा और जब तक नहीं लेंगे इस मुल्क के बाशिंदे स्राणकों पर रहेंगे यावा उंधु सर्कारीक्षेत्र दल्लु weak धर्मवन्ना बढ़सिलिक्ये अवकाष इल्ला बढ़ प्रोत्साहिसी इननननस्दों थूलियो वन्त प्रक्त्रिये साध्यवे इल्दयरोंन्त सन्निवेश्य दल्ली कानून नन्न थन्डि दर इन्ता कानोन रच्चनेयागलिक्के नम्मो पार्लिमेंट्ट बिट्टिद्दू, अधिके राष्टरप्तिगलु अंकीत आक्किदू, बाळा दोड़्ड आतंका स्विष्टि माडिदे, इधर विरुद्ध इगा आगले मक्कदमिगल बिद्धिदे, आधरे इन्ते यावरीती करालकानोन माडिद्धा इन्रा कांधियावरनन किता की, अलवत्तेरटने सम्मीदानता तिद्दुपडियानन किता की, अधे रीती जनते एच्चेत्ट्टु कुण्डू, मत्तम्मेई सरकारवननन किता की, आवरु इज़के आगुवंता हानी एननना यह असल में जो सीए ये पहले सीए भी था वो बिल पास होने के बाद सीए ये सिटिजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट बना उसके और यनार सी नैशनल रिजिस्टेशन आफ सिटिजन्शिप इसके बारे में लोगों को मालूम कराने के लिए और इसी के साथ एहतिजाज दर्ज करवाने के लिए और रिजलिशन पास करके हकूमत पर दबाव बनाने के लिए कि ये जो खानून है हमारे इंडियन सिटिजन्स के खिलाफ जो हिंडोस्तान में सिटिजन्स हैं बहुत ज्यादा तकरीबां सतर फीसद लोग ऐसे हैं जो एक मकाम से दूसरे मकाम पे जात देने की बात कही जा रही है और इसी के साथ बाहर के मुलकों से सिटिजन्स को बुला कर उन्हें हकूमत की जानिब से डाकुमेंट्स दिया जाएगा और यहां के सिटिजन्स से डाकुमेंट्स मांगा जाएगा और जो नहीं दे सकता उसे सिटिजन्शिप से महरूम किया ज लिए ये एक बहुत बड़ा आलिशान प्रोग्राम बेंगलोर में अमबेड कर भवन में विजन करना टका रिजिस्टर्ट की जानिब से मुनख़त किया गया था और बहुत बड़ा शांदर और आलिशान मजमा रहा और लोगों ने यहां जमा होकर बड़ी बहुत बड़ी त कांस्टिटूशन के खिलाफ जो खानून बनाया है C.A.E. उसकी मखालिफत करते हैं और इसकी पुर्ज़र मखालिफत करते हैं और इसे मानने से इंकार करते हैं और यही इसका मकसद था और यह मकसद पुरा होता हुआ नजर आ रहा है देखिए कांस्टिटूशन से पहले मैं यह बात आपको बता देना जरूरी समझता हूँ कि हमारी हिंदूस्तान में जो है डिमक्रेसी है डिमक्रेसी का मतलब यह है कि आवाम की तरफ से आवाम के नमाइंदों को चुन कर उन्हें हुकूमत करने के लिए मौखा दिया जाता है अगर आवाम से चुनी गई हुकूमत है अगर आवाम से चुनी गई पार्टी है और आवाम से चुने गई नमाइंदे हैं तो आवाम के मखालिफत में आवाम के खिलाफ कोई खानून लाएंगे ये कोई सोच भी नहीं सकता और ये हो ही नहीं सकता और यहां सारी आवाम सारी हिंदुस्तान के वाम रास्तों में आकर हर जगा इसकी मखालिफत कर रही है और आवाम से चुनी गई सरकार आवाम के मखाल मकालिफत में हो उसे फौरण रद किया जाए और हुकुमत पर हम दबाव डालते हैं कि उन खवानिन को खतम करें और हमारे सदर हिंद पर भी हम दबाव डालते हैं और हम आगरह करते हैं कि वो फौरण इसका नोटिस लें सारी अवाम रास्तों में आ गई है हिंदुस्तान की जिस अवाम ने चुनकर हुकुमत को सेंटर में हुकुमत करने की ताकत दी थी पावर दिया था वो सारी अवाम अब रास्तों में आकर उसकी मखालिफत कर रहे हैं ऐसा खानून जो अवाम को जरूरत नहीं यह बनाने की भी जरूरत नहीं और जो अवाम मखालिफ हो आईसा खानुन को फौरण रद करना चाहिए